EPFO rules. इस स्थिति में PF से पैसे निकालने पर देना पड़ सकता है 30% टैक्स। जाने PF निकासी के नए नियम। नए EPF निकासी नियम 2024 के अनुसार निरंतर रोजगार में रहने पर सेवानिवृत्ति से पहले भविष्य निधि नहीं निकाली जा सकती। बेरोजगारी पर कुछ शर्तों के साथ पूर्ण निकासी संभव है। निकासी पर टैक्स के सख्त नियम हैं। देश में संगठित क्षेत्र ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के कर्मचारियों के लिए प्रोविडेंट फंड PF की बचत उनके आर्थिक सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करती है। विशेष रूप से भविष्य निधि की यह रकम उन्हें आपातकालीन स्थितियों में वित्तीय सहारा प्रदान करती है। भारतीय कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने हाल ही में निकासी के नियमों में महत्वपूर्ण संशोधन किया है, जिससे कर्मचारियों की निवेश और कर योजना पर गहरा प्रभाव पड़ा है। EPF निकासी के नए नियम 2024। पहले EPF सदस्य विशेष परिस्थितियों में अपनी जमा राशि का आंशिक उपयोग कर सकते थे, जैसे कि मेडिकल इमरजेंसी, उच्च शिक्षा के लिए फीस भुगतान या आवास खरीदने के लिए। हालांकि नए नियमों के अनुसार अगर व्यक्ति निरंतर रूप से रोजगार में बना रहता है तो वह सेवानिवृत्ति से पहले अपनी भविष्य निधि नहीं निकाल सकता। यह नियम उन परिस्थितियों के लिए भी लागू होता है जब कर्मचारी नौकरी खो देता है, तब वह एक महीने की बेरोजगारी के बाद अपने EPF का 75% और दो महीने के बाद 100% निकाल सकता है। निकासी पर कर के प्रावधान। EPF से पैसा निकालने पर कर के नियम पहले की तरह काफी सख्त हैं। यदि खाताधारक ने पाँच साल तक योगदान दिया है तो उसे निकासी पर किसी भी तरह का टैक्स नहीं देना पड़ता। लेकिन अगर निकासी से पहले पाँच साल पूरे नहीं हुए हैं और राशि पचास हजार रुपये से अधिक है तो उस पर दस परसेंट का टीडीएस लगेगा यदि पैन कार्ड उपलब्ध हो। बिना पैन कार्ड के यह टैक्स बढ़कर तीस परसेंट हो जाता है। निष्कर्ष। EPFO के नए निकासी नियमों का उद्देश्य संभवत निधि को और अधिक सेवानिवृत्ति केंद्रित बनाना है, जिससे कर्मचारियों को उनके सेवानिवृत्ति के दौरान वित्तीय सुरक्षा प्रदान की जा सके। फिर भी इसमें कुछ जटिलताएं और चुनौतियां भी शामिल हैं, खासकर जब टैक्स की दरें और निकासी की शर्तें काफी कड़ी होती हैं। इसलिए कर्मचारियों को चाहिए कि वे अपने वित्तीय नियोजन के दौरान इन नियमों को ध्यान में रखें और संभव हो तो विशेषज्ञ की सलाह लें।
PF का पैसा ऑनलाइन कैसे ट्रांसफर करें? How to transfer PF online. जब भी कोई कर्मचारी नौकरी बदलता है तो उसे एक नया PF अकाउंट प्रदान किया जाता है। EPF एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड किसी भी कर्मचारी के जब भी कोई कर्मचारी नौकरी बदलता है तो उसे एक नया PF अकाउंट प्रदान किया जाता है। EPF एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड किसी भी कर्मचारी के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए एक महत्वपूर्ण निधि है। Online PF transfer transfer PF online कर अपने पिछले PF अकाउंट की राशि को कर्मचारी नए PF अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं, जिससे उन्हें अलग अलग PF अकाउंट को मैनेज नहीं करना पड़ता है। वे एक ही PF अकाउंट में सब राशि को जमा रख सकते हैं। PF का पैसा ऑनलाइन कैसे ट्रांसफर करें? इस आर्टिकल के द्वारा online PF transfer transfer PF online करने की प्रक्रिया की जानकारी आपको प्रदान की जाएगी, जिससे आप अपने एक ही EPF अकाउंट में पुराने सभी PF की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। EPFO employees provident fund organisation द्वारा इसके लिए यूएएन पोर्टल बनाया गया है। Online PF transfer transfer PF online कैसे करें? ऑनलाइन PF ट्रांसफर करने के लिए कर्मचारी को EPFO पोर्टल पर लॉगिन करना होता है, जिसके लिए उसका UAN universal provident number activate होना चाहिए। यदि कर्मचारी का यूएएन एक्टिवेट हो तो वह निम्न प्रक्रिया से PF ट्रांसफर कर सकता है। यूएएन पोर्टल में जाएं। PF ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले आप EPFO यूएएन पोर्टल की आधिकारिक वेबसाइट में जाएं। अब मेंबर ई सेवा में अपना यूएएन नंबर एवं पासवर्ड दर्ज करें। दिए गए कैप्चा को भरें एवं साइन इन पर क्लिक करें। ट्रांसफर रिक्वेस्ट पर क्लिक करें। पोर्टल पर साइन इन करने के बाद ऑनलाइन सर्विसेज में जाएं। अब ऑनलाइन सर्विसेज में से one member one EPF account transfer request पर क्लिक करें। दी गई जानकारी की जांच करें। नए पेज में ऑनलाइन PF ट्रांसफर से संबंधित इंस्ट्रक्शंस को पढ़ें। अपने PF अकाउंट पर आपकी व्यक्तिगत जानकारी, नाम, mobile number, email, bank account की जानकारी, आईएफएससी कोड एवं आधार नंबर देखें। पेज के अंत में वर्तमान PF अकाउंट की जानकारी देखें, जिसमें आपका यूएएन नंबर, PF खाता नंबर, कंपनी का नाम एवं पता, date of joining, PF office एवं आपकी जानकारी दी गई होती है। सभी को जांचें। PF अकाउंट चुनें। अब आप प्रीवियस या प्रेजेंट एम्प्लॉयर में से जिसके PF का ट्रांसफर करना चाहते हैं उसे चुनें। ओटीपी सबमिट करें।
दिए गए डिक्लेरेशन के चेक बॉक्स पर टिक करें, जिसमें प्रमाणीकरण करने के लिए आप आधार नंबर, बायोमेट्रिक डेटा और या ओटीपी डेटा प्रदान करने के लिए सहमत हैं। अब आप गेट ओटीपी पर क्लिक करें। आपके यूएएन पंजीकृत आधार लिंक्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त होता है। ओटीपी दर्ज करें एवं सबमिट पर क्लिक करें। इस प्रकार उपर्युक्त प्रक्रिया से आप ट्रांसफर पीएफ ऑनलाइन का आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन पीएफ ट्रांसफर के आवेदन के बाद जब आप ऑनलाइन आवेदन कर देते हैं, उसके बाद एम्प्लॉयर द्वारा आपके आवेदन को सत्यापित करता है। इस सत्यापन के बाद आपको फॉर्म तेरह भरना होता है, जिसमें आपको अपने द्वारा की गई पुरानी एवं नई नौकरी का विवरण दर्ज करना होता है। फॉर्म के पीडीएफ फॉर्मेट पर हस्ताक्षर कर उस कंपनी में जमा करना होता है जिसमें पुराने पीएफ को ट्रांसफर करना चाहते हैं। इसके बाद एम्प्लॉयर डिजिटली आपके इस आवेदन को अप्रूव करते हैं। इसके कुछ समय बाद आपका पीएफ ट्रांसफर कर दिया जाता है। पीएफ ट्रांसफर के स्टेटस और उनके मतलब। जब कर्मचारी पीएफ ट्रांसफर का आवेदन करत हैं, तो इस प्रक्रिया में उन्हें एक ट्रैकिंग आईडी प्राप्त होती है, जिसकी सहायता से वे पोर्टल पर ही इस आवेदन का स्टेटस देख सकते हैं, जिसमें निम्न दो प्रकार की जानकारी आपको प्राप्त हो सकती है। पेंडिंग एट एम्प्लॉयर, इसका अर्थ होता है कि आपके द्वारा किया गया आवेदन एम्प्लॉयर के पास है, जिसे अप्रूव करना अभी बाकी है। पेंडिंग एट EPF ऑफिस, इसका अर्थ यह होता है कि आपके द्वारा किए गए आवेदन को एम्प्लॉयर द्वारा अप्रूव कर दिया गया है एवं आवेदन को अभी नज़दीकी पीएफ ऑफिस से अप्रूवल प्राप्त होना बाकी है। EPF ऑफिस आपके पीएफ अकाउंट में उपलब्ध राशि को चेक करता है। यदि उसमें ट्रांसफर करने योग्य राशि हो तो अप्रूवल प्रदान कर दिया जाता है। इस प्रकार उपर्युक्त प्रक्रियाओं के द्वारा आप आसानी से अपने किसी भी EPF अकाउंट से वर्तमान ट्रांसफर पीएफ ऑनलाइन माध्यम से पीएफ ट्रांसफर कर सकते हैं।